आजादी का अम्रूत महोसव समाप्त होगा और 16 अगत्स आजादी की 75 साल से 100 साल की यातरा की सुरुवात होगी जो निश्चित रुप से महान भारती रचना करेगी। प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस देश के सामने गत 15 अगस्त को लाल किले की प्राचीर से अपना उद्बोधन देते हुए पांच प्रणों को देश की जनता के सामने रखा था। मानने अध्यक जी ये प्राच प्रण में से एक प्रण था कि हम गुलामी की सभी निशानियों को हम समाप्त कर देंगे हमारे मन से वो बोध को दूर करेंगे। मानने अध्यक जी आज में जो विदयक तीन विदयक एक साथ लेकर आया हूँ वो तीनों विदयक एक प्रकार से मोधी जी ने जो पांच प्रण लिये हैं उसमें से एक प्रण की अनुपालना करने वाले हैं। मानने अध्यक जी एक तीनों विदयक दंड विदयक प्रक्रिया क्रिमनल जस्टिस सिस्टिम को बेजिक कानून इसके लिए मूलभूत कानून एक तीन विदयक के अंदर है। एक है इंडियन पिनल कोड जो अठारा सो साथ में बनाया गया। दूसरा है क्रिमनल प्रोसीजर कोड जो अठारा सो अठानवे में बनाया गया। और तीसरा है इंडियन एविदेंस एक जो अठारा को अठारा सो बहत्तर में बनाया गया। 1860, 1898 और 1872 में अंग्रेजों द्वारा बनाये गिये, अंग्रेजों की संसत के द्वारा पारित किये गए, ये तीनों कानूनों को समाप्त करकर आज हम तीनों नए कानून पुरस्काफिक करने के लिए में आया हूँ मान्य अजग्जी, इंडियन पिनल कोड 1860 की जगे भारतिय नियाई सहीता 2023 अब एस्टाबिलीज होगी, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1898 की जगे भारतिय नागरिक सुरक्षा सहीता प्रस्ताफित होगी, और इंडियन एविडेंस एक्ट 1872, 1872 की जगे भारतिय साक्स अधिनियम 2023 प्रस्ताफित होगी, यह कानूनों की जो कानून डिपील होगी, इस तिनों विदेश, वो कानूनों की आत्मा जो है, वो कानूनों का मध्यबिंदू है, कानून बनाने का, वो अंग्रेज सासन को मजबूत करने की धुरुष्टी से कानून बनाए गए थे, अंग्रेज सासन की रक्षा करने के लिए कानून बनाए गए थे, और उसका उद्देश दंड देने का था, न्याय देने का नहीं था, ये दोनों मूलभूत जीजो पर हम परिवर्तन करने जाए, ये तीनों कानूनों को रिप्लेस करकर, इनकी जगए जो तीन नए कानून बनेंगे, उनकी आत्मा होगी, भारत के नागरिकों को सम्विधान प्रदत सारे अधिकार जो मिले हैं, इसकी सुरक साथ, ये कानूनों का उद्येस किसी को दंड देना नहीं होगा, इसकानूनों का उद्येस सबको न्याय देना होगा.